Hey student, welcome once again. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 6.3 का जो सेकंड नंबर का क्वेश्चन है ना, इसे सॉल्व करना आपको सिखाएंगे। ये भी एकदम बेसिक सा क्वेश्चन है, यानी कि अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता रहेगा तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हो, जैसे आपने क्वेश्चन नंबर 1 को सॉल्व किया था। ठीक है, तो यहाँ पर देखो पूछ क्या रहा है, पहले तो ये समझो, without doing any calculation find the numbers which are surely not a perfect square. यानी कि बिना कोई कैलकुलेशन किए, बिना जोड़ घटाए, है ना, मल्टीप्लाई डिवाइड किए बिना आप ये बताइए कि ये जो नंबर्स दिए गए हैं आपको, 4 नंबर्स यहाँ पर दिए गए हैं ना, तो इन चारों में से कौन से ऐसे नंबर्स हैं जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। बस आपको नंबर को देख कर ही बताना है। तो ये अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता होगा, अगर आपने मेरा 6.1 वाला वीडियो देखा होगा जहाँ पर मैंने आपको ये चीज़ एक बार और आ चुका है, 6.1 में ये क्वेश्चन आ चुका है, जो बच्चा कंटिन्यू पढ़ रहा है मेरे वीडियो से उनको पता ही होगा। ठीक है, तो वही क्वेश्चन है। तो मैंने वहाँ पर भी आपको बताया था कि जो हमारा परफेक्ट स्क्वायर होता है उसके लास्ट में, यानी कि यूनिट प्लेस में, वंस के प्लेस में कभी भी 2, 3, 7 और 8 ये चार नंबर कभी नहीं आते हैं। कौन कौन से? 2, 3, 7 और 8। तो अगर जिस भी नंबर को आपको लिखा गया, अगर उसके लास्ट में 2, 3, 7 और 8 आ रहा है ना, तो वहाँ पर हमारा वो नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। जैसे देखो ये हमारा लास्ट में 3 आ गया तो ये परफेक्ट स्क्वायर बिल्कुल नहीं है, लास्ट में 7 आ गया, परफेक्ट स्क्वायर बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं है, लास्ट में 8 आ गया, परफेक्ट स्क्वायर बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पर लास्ट में 1 आ रहा है, इसका मतलब ये जो होगा परफेक्ट स्क्वायर होगा। क्लियर है? इसको आप देखो लिखना कैसे है वो समझो आकर। जैसे देखो इसका पहले तो आप बेसिक भी समझ लो, ये जो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 में डिटेल में समझाया था ना, वही वाला टेबल हम फिर से ले लेते हैं। 1 से लेकर के 10 तक अगर आप स्क्वायर देखोगे, ठीक है, तो आप देखना किसी भी नंबर के यूनिट प्लेस में 2, 3, 7 या 8 नहीं दिखेगा आपको। देखो कहीं पर आपको लास्ट में 2, 3, 7 या 8 दिख रहा है क्या? कहीं नहीं दिख रहा है ना। तो आप इसका आंसर सबसे पहले तो इस तरीके से स्टेटमेंट लिख करके स्टार्ट करोगे कि a perfect square will never end with 2, 3, 7 and 8। एकदम सिंपल से स्टेटमेंट कि जो परफेक्ट स्क्वायर होता है वो कभी भी एंड नहीं होता उसका 2, 3, 7 और 8 से। अब यहाँ जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें कितना दिया हुआ है, 153 दिया हुआ है ना। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे कि there are, ठीक है, there are 3 in unit place, unit place या फिर वन प्लेस, जो भी आप लिखना चाहो वो लिख सकते हो। Unit place, so this number या फिर it is, है ना, it is या फिर it is भी मत करो, नंबर ही उतार दो। 153 is not a perfect square. देखो जितना सिंपल स्टेटमेंट हो सकता है उतना सिंपल स्टेटमेंट लिखो जो आपको समझ में आए। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको क्या करना है तीनों क्वेश्चन में, यानी कि जो जो हमारे क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2 में भी देखो लास्ट में 7 है, है ना, ये हमारे पास 257 है, तो उसमें भी सेम इसी तरीके से लिखोगे कि there are 7 in the unit place so this is not a perfect square. ठीक है, जो थर्ड वाला क्वेश्चन है वहाँ पर 408 दिया हुआ है, तो उसमें भी सेम इसी तरीके से लिख देना कि there are 8 in the unit place so 408 not a perfect square. और लास्ट में जो हमारा क्वेश्चन नंबर 4 है जिसमें 441 दिए हुए हैं, तो वहाँ पर लिख लेना कि there are 1 in the unit place so it is a, या फिर 441 is a perfect square. वैसे तो वो बताने की जरूरत नहीं है, बस यहाँ पर यही बोला था कि कौन से नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है वो बताइए। तो 153, 257 एंड 408 जो है वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, उसका रीज़न यही है जो कि मैंने आपको क्लियरली समझा दिया। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर 2। यहाँ पर कुछ करना ही नहीं था, बस एक बेसिक सी चीज़ समझनी थी। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है उसे मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा। ठीक है, thank you for watching.